स्वागत है आपका हमारे चैनल में। कैसे हो? आशा करती हूँ आप सभी लोग ठीक हो। दीपावली पे कुछ ऐसी चीज़ है जो मैं बताने जा रही हूँ, जो हम यूज़ भी करते हैं या उसकी पूजा भी करते हैं, पर उसके बारे में हमें एग्जैक्ट चीज़ है वो नहीं पता है। तो हम बात करने जा रहे हैं hatri की पूजा। सभी लोग घर में hatri लेके आते हैं और उनकी पूजा करते हैं। hatri की पूजा क्यों की जाती है, किस लिए की जाती है, वही मैं अपनी वीडियो के में बताने जा रही हूँ। hatri की पूजा इसलिए की जाती है, जैसे आप कोई अपना घर ले रहे हो या दुकान ले रहे हो या कोई भी काम अपनी ज़िंदगी में शुरू करना जा रहे हो, इसलिए hatri की पूजा की जाती है। hatri की पूजा जैसे कहते हैं हमने कोई नया काम नहीं शुरू किया, हमने कोई कुछ नहीं किया है, पर hatri के ये है कि हम उसको जब अपने घर में लेकर आते हैं तो एक बहुत ही शुभ मन से लेकर आते हैं। और आपने देखा होगा hatri दो तरह की होती है, एक चांदी की होती है, एक मिट्टी की होती है। अगर आप hatri, मैं भी hatri लेती हूँ, अगर आपने hatri लेना तो हमेशा मिट्टी वाली hatri लेना और जिसमें गणेश भगवान जी और लक्ष्मी जी की मूर्त हो। कई लोग जो राम जी का घर होता है या राम जी का जो महल सा होता है वो वाली hatri रहती है। आपने देखना ऊपर झंडा जैसे लगा होता है। आप कोशिश कीजिए hatri आपने लक्ष्मी जी की और उनकी गणेश भगवान जी की hatri लेनी है। और को जब भी आप पूजा करें तो कई लोग hatri के पास दिया जलाकर रख देते हैं। आप कोशिश करना वो hatri का जो दिया है अगर अंदर हो सके तो अंदर जला के रखना, क्योंकि उससे ये है कि hatri की जो उसकी जो जो पॉजिटिव वाइब है वो उसकी hatri के अंदर ही रहे। ये hatri की पूजा आग अगर किसी को नहीं पता था, अगर घर में कोई नहीं लेके आ रहा था कि hatri की विशेष महत्ता क्या है, क्यों पूजा की जाती है, तो hatri की विशेष महत्ता ये है कि जब आप कोई भी अपनी काम शुरुआत करने जा रहे हो, पैसे के संबंधित या कोई भी घर के संबंधित या शॉप के संबंधित, कुछ भी अपने कारोबार के संबंधित ले तो, तो उस लिए hatri की पूजा की जाती है। अगर आपने hatri की पूजा करवानी, जैसे नवजात शिशु हो उसके हाथ से भी अगर उस hatri को हाथ लगा दे तो कहते हैं उस नवजात शिशु का जो आगे का ज़िंदगी है, आगे की जो पालन पोषण है, बहुत ही उसके अच्छा निकलेगा, कोई बीमारी से नहीं, सभी उसको शुक्ल पूर्वक से निकलेगा। तो इसलिए hatri की पूजा की जाती है। hatri का मेन महत्व भी यही है कि हम अपनी लाइफ में कुछ अच्छा स्टार्ट कर सके। अगर किसी को नहीं पता था तो ये थी hatri की महत्ता। और hatri की सबसे बड़ी बात ये है, आप जब उसको पूजा करो कम से कम उसको छठ पूजा का जो पर्व है तब तक रखो, उसके बाद उसको विसर्जन कर दो। अगर आप चांदी की hatri लेती हो तो कुछ उसके बाद उसको ऐसी जगह पे रखो कि उसका दुरुपयोग ना हो। मैं कोशिश आपको कहूँगी कि hatri आप मिट्टी वाला लो और मिट्टी वाले की उसकी पूजा करो, क्योंकि मिट्टी की बनी हुई hatri ये होता है कि आप उसको पूजा करके उसको हम जल प्रवाहित भी कर सकते हो। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी और ये वीडियो में आपको hatri का जो विशेष महत्व है वो पता लग गया हो। नमस्कार, जय माता दी। और ये hatri की जो विशेष महत्वता थी वो मैंने बता दी। नमस्कार।